Photography educators ने YouTube Channel के ऊपर दो ऐसे videos बनाए थे जिससे मुझे लगा कि मेरी Colour Grading बहुत अच्छी हो जाएगी। इसके पहले के ही videos थे, एक था जो है सी लॉग का, दूसरा था पूरा का पूरा न्यूट्रल पिक्चर स्टाइल के ऊपर। पर यार मुझे चाहिए थोड़ा सा और प्रोफेशनल टच और ऐसा जो फोटो और वीडियो दोनों में काम करे। कुछ हो सकता है, कुछ दूसरा ऑप्शन है जो कैनन ने ऑफर भी किया है। ऑप्शन है ना H D R P Q, मतलब high dynamic range picture quantification. ये जितना हाई प्रोफाइल नाम दिखता है उतना ही काम भी हाई प्रोफाइल कर लेता है। सो देखिए, जब आप सी लॉग में शूट करते हो, सी लॉग का मतलब है कि आप जो है इसके पहले की वीडियो में जाके देखोगे तो सी लॉग का ऑप्शन मैंने पूरा अच्छे से समझाया था। इसमें आपको काफ़ी ग्रे स्केल फुटेज मिलता है, ठीक है। आपको काफ़ी हद तक जो डायनामिक रेंज camera की है वो पूरी की पूरी बाहर आती है। पर प्रॉब्लम यह है कि इतना सारा ग्रेडिंग कैसे करोगे? आपको एक्सपर्टीज़ चाहिए, इतना नॉलेज चाहिए कि आप उतना ग्रेड कर पाओ। पहला बात, इतना सारा Lighting कंडीशन वगैरह वो भी सारे टर्म्स एंड कंडीशन है कि उतनी अच्छी Lighting वगैरह होनी चाहिए। तीसरा ये भी है कि यार टाइम भी होना चाहिए। अगर आप वेडिंग इंडस्ट्री, व्लॉगिंग इंडस्ट्री ये सबको देखोगे, कहाँ हमारे पास इतना सारा टाइम है। हमको तीन दिन के अंदर तो ट्रेलर बना के दे देनी होती है, फिल्म बना के दे देते हैं। अभी कहाँ हम लोग बैठ के ग्रेडिंग वेडिंग करेंगे। उससे अच्छा है चलो भाई जैसे शूट कर रहे हैं वैसे शूट कर ले। ये एटीट्यूड आ ही जाता है। और कहीं ना कहीं हम ये भी देखते हैं कि क्लाइंट इतना पैसा कहाँ देता है कि हम बैठ के इतना सारा ग्रेडिंग करें। ये भी सारी चीज़ें हैं। मैं समझती हूँ, मैं भी इस इंडस्ट्री की हूँ, ये बात को समझ पाती हूँ। एक ये ऑप्शन है और ये ऑप्शन अच्छा है अगर आप जो है उस लेवल पे पहुँचना चाहते हो, हाई लेवल पे, सी लॉग का ऑप्शन। अगर आपको जो है दिक्कत आ रही है वहाँ पे, जो ये सारी दिक्कतें मैंने बताई, तो फिर आपके पास जो है न्यूट्रल का ऑप्शन आ जाता है। तो इसके पहले की वीडियो में मैंने समझाया था कि न्यूट्रल के ऑप्शन के अंदर आप कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन, कलर टोन, ये सारी चीज़ें आप एडजस्ट कर सकते हो, जो काफ़ी टाइम से लोग कर रहे हैं। पर इसमें काफ़ी हद तक लिमिटेशन आ जाती है और इससे आपका कोई डायनामिक रेंज नहीं बढ़ रहा है, थोड़ा बहुत ही जो है आपको जो टोन वगैरह चाहिए वो मिल रहा है। अगर आपको चाहिए कि आपको डायनामिक रेंज ज़्यादा मिले, डायनामिक रेंज क्या है उसको भी मैंने YouTube वीडियो में समझाया, वो आप चेकआउट कर सकते हो। आपको चाहिए वो आपको ज़्यादा मिले, हाईलाइट्स और शेडोज़ में डिटेल्स मिले, टोनल वैल्यू जो है आपको मिल सके, जो आपको सी लॉग में मिल रही थी, वो चीज़ जो है कैनन ने ऐसा ऑप्शन निकाला है H D R P Q का। इसमें क्या होता है कि आप जो भी सीन शूट कर रहे हो वो आपको ग्रे स्केल में मिलेगा, टोटली ग्रे स्केल पर नहीं होगा। हाईलाइट्स और शेडोज़ के वहाँ पे डिटेल्स होगी, मतलब ग्रे स्केल जैसा होगा, पर जो कलर्स, जो स्किन का कलर होता है, जो आपके कपड़ों का कलर होता है, वो सारे कलर्स एकदम फ्लैट नहीं हो जाएंगे। वहाँ पे फिर भी काफ़ी हद तक कलर्स होंगे। ताकि क्या होता है कि आपको एकदम सॉफ्ट लुक मिलता है, पर आप चाहो तो ये जो कलर्स है उसमें आपको बहुत ग्रेडिंग ना करनी पड़े, थोड़ा बहुत आप लट्स वगैरह लगा के या अपने हिसाब से ग्रेडिंग करके अच्छा खासा काम कर लोगे तो आप निकल जाओगे। बहुत ज़्यादा मेहनत का काम नहीं है और जो लुक आपको सी लॉग से मिलने वाला था वैसा ही टच जो है आपको H D R P Q में मिल जाएगा। ये एक बहुत ही बड़ा बेनिफिट है। कंपेरेटिव अगर आप व्यू देखोगे तो आपको काफ़ी मज़ा भी आएगा।
दूसरा सबसे best part, H D R P Q photography में भी काम करता है और वीडियोग्राफी में भी काम करता है। आप सी लॉग पे वीडियो शूट करते हो, Photography नहीं करते हो। Photography के लिए वापस आप पिक्चर स्टाइल पे जो है जो है डिपेंडेंट हो जाते हो। पर जब आप H D R P Q में काम करते हो और आपको अगर चाहिए कि आपका जो फोटोग्राफर शादी में गया है और जो वीडियोग्राफर शादी में गया है, दोनों जन का Photography वीडियोग्राफी का कलर सेम होना चाहिए। आपने देखा होगा आजकल इंस्टाग्राम वगैरह पे एक जगह पे जो है फिल्म भी सेम दिखती है, camera जो फोटोग्राफर है उसकी फिल्म सेम दिखती है और फोटोज़ भी सेम दिखते हैं। तो ऑफकोर्स वो लोग प्रीसेट्स लट्स वगैरह सेम यूज़ कर रहे हैं दोनों में, but at the same time जो है आप आपके camera के अंदर H D R P Q के ऑप्शन रख सकते हो। तो अगर एडिटर वही लट दोनों में डालता है तो दोनों के उसमें जो है आपको सेम कलर्स मिलेंगे। ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। जब क्लाइंट अपना काम देखता है तो उसको लगता है फोटोज़ और videos दोनों में मैं सेम ही दिख रही हूँ, कलर्स चेंज नहीं हो रहे हैं, जो हम लोग को इतने टाइम से प्रॉब्लम हुआ है, होता आ रहा है। तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है, बहुत ही बेस्ट चीज़ है। तीसरा, इसको यूज़ कैसे करना है, तो आपके पास अगर कैनन का लेटेस्ट camera रहेगा वो आपको चेकआउट करना पड़ेगा। देखो Canon R six mark two में वो ऑप्शन है, I am sure काफ़ी सारे अदर कैमराज में भी ये ऑप्शन होंगे जो आपको जाके चेक करना चाहिए। उसके अंदर जो है आपको H D R P Q को अनेबल करना है, सी लॉग वगैरह वो सब अनेबल नहीं करना है, सिर्फ H D R P Q को अनेबल कर दीजिए। सारा जो आप फोटोज़ और videos लोगे वो आपको ग्रे स्केल के साथ थोड़ा से कलर्स के साथ मिल जाएगा। अगर आप सोचोगे कि अरे यार ये थोड़ा सा फीका है, शायद ज़्यादा फीका है, ये बात आप पकड़ के चलिए कि क्लाइंट को रेडी टू डिलीवर फोटोज़ नहीं है ये। मतलब आप अगर रॉ में शूट कर रहे हो, camera रॉ में, ये रॉ जेपेग क्या है उसके ऊपर भी एक वीडियो है जो आप चेकआउट कर सकते हो। पर अगर आप रॉ में शूट कर रहे हो जिसमें आपको बिट रेट जो कलर का रेंज है वो ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा मिलता है, और आप जो है H D R P Q का ऑप्शन रखते हो, तो फिर आपको जो है उसको रॉ में प्रोसेसिंग करना पड़ेगा, थोड़ा जो है उसके ऊपर प्रीसेट डालना पड़ेगा और फिर आपको क्लाइंट को डिलीवर करना है। तो अगर आप जो है कैंडिड फोटोग्राफर हो, ठीक है, या फिर सिनेमाटोग्राफर हो, वेडिंग में काम कर रहे हो, अगर आप वो सारा काम करते हो जहाँ पे पैसा ज़्यादा है, जो आप Photography कर रहे हो उसकी क्रिएटिविटी ज़्यादा है, और आप चाहते जानते हो कि अगर मैं क्रिएटिव फ़ोटो खींचूँ और मेरे को मूड और वो सब क्रिएट करना है, उसका जो पोटेंशियल है वो आपको बढ़ाना है, तो ये आपके ऑप्शन काम का आ जाता है। अगर आप ट्रेडिशनल Photography कर रहे हो, सामने खड़े रह के रिसेप्शन के फोटोज़ ले रहे हो, तो H D R P Q का ऑप्शन आपके काम का नहीं है कि स्टैंडर्ड में शूट करो हो जाएगा। थोड़ा सा लेवल अप करने वाला जो काम है उसके लिए ये ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए आप समझ पा रहे हो कि ये वीडियो कितना इंटरेस्टिंग है, आपको कितना काम में आएगा। बताओ मुझे, आपको ये ऑप्शन के बारे में पता था, आप कितना यूज़ कर रहे हो, मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। ऐसे ही सारे इन्फॉर्मेटिव videos के लिए, Educational Videos के लिए Photography Educators को फॉलो करें, क्योंकि हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोग एजुकेशन ले और सीखे हमारी ये पूरी सीरीज़ से। एट द सेम टाइम अगर आपको जो है हमसे और भी ज़्यादा डिटेल में सीखना है और हमारे साथ वन ऑन वन Photography का कोर्स जानना है तो फिर आपको जो है हमारा Photography का कोर्स ज्वाइन भी करना चाहिए। अगर आप प्रोफेशनल लेवल पर अपनी स्किल्स को लेके जाना चाहते हो तो ये एक ऑनलाइन Photography Course है। इसकी जो डिटेल्स है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली है, जो आप चेकआउट कर सकते हो। बाय द वे, आने वाले वीडियो के लिए जो हर गुरुवार को आता है उसके लिए आप वेट करिए, क्योंकि हमारी ये सीरीज़ तो चलती जाएंगी। एंड तब तक के लिए, अब तक के लिए thank you so much, see you soon.